नमो बुद्धाय दोस्तों, मैं बलिदान सिंह बौद्ध राष्ट्रीय महासचिव national and international Buddhist society से BS motivation official YouTube channel में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास तक सबसे पहले पहुंच सके। दोस्तों, आ, क्या आपने कभी सोचा है कि अगर अंग्रेज़ भारत देश में नहीं आते तो क्या होती भारत की दशा, क्या स्थिति होती और ख़ास तौर पे हमारे बहुजन समाज की क्या स्थिति होती, हमारे बहुजन समाज पे इसका क्या असर पड़ता। तो चलिए सबसे पहले तो ये देखते हैं कि भारत की क्या कंडीशन होती, क्या हालात होते हैं हमारे देश के। तो दोस्तों, अंग्रेज़ों के शासन करने से पहले भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था। आपको पता है, सम्राट अशोक के समय में भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था, अखंड भारत था। कई क्षेत्र के राजाओं का सपना भारत में बसने का था। कहा जाता है कि भारत की अर्थव्यवस्था दुनिया भर के देशों के मुकाबले कई गुना अच्छी थी और वास्तव में अच्छी थी उस समय अर्थव्यवस्था। मगर अंग्रेज़ों के शासनकाल के बाद भारत का कायाकल्प ही हो गया। कभी सोचा है कैसा होता हमारा देश अगर angrej bharat me नहीं आते तो। आज़ादी से पहले अंग्रेज़ों ने भारत की अधिकांश संपत्ति पर कब्जा कर लिया था। उन्नीस सौ तिरानवे में एलजीएम बेल्जियम अर्थशास्त्री ने विश्व अर्थव्यवस्था का डिटेल अध्ययन किया। उनके अध्ययन के मुताबिक भारत में उन्नीस सौ भारत में सत्रह सौ पचास में दुनिया की अर्थव्यवस्था का पच्चीस प्रतिशत हिस्सा था। समझिए, पच्चीस प्रतिशत, वो भी पूरी दुनिया की अर्थव्यवस्था का हिस्सा अगर भारत में था तो भारत दुनिया का सबसे अमीर देश था उस समय पे। और उस समय ब्रिटेन और संयुक्त राज्य संयुक्त राज्य अमेरिका का अमेरिका के पास केवल दो प्रतिशत हिस्सा था अर्थव्यवस्था का। यानी कि आज तो हम लोग अमेरिका और ब्रिटेन से भी पीछे हैं, लेकिन उस समय हम लोग अमेरिका ब्रिटेन से भी कई कई गुना ज़्यादा आगे थे। पच्चीस प्रतिशत हिस्सा आप समझिए कि पूरी दुनिया में सबसे नंबर वन पे, और भारत के बराबर में कोई भी देश नहीं आ सकता था। भारत शुरू से ही शांतिपूर्ण देश रहा है, लेकिन अंग्रेज़ों की रणनीतियों की वजह से भारत को, देश को द्वितीय विश्व युद्ध में शामिल होना पड़ा। लगभग लगभग बीस लाख से अधिक भारतीय सेना अंग्रेज़ों की तरफ से लड़ाई, भारतीय सेना ने लड़ाई लड़ी थी द्वितीय विश्व युद्ध की। इस वजह से भारत की अर्थव्यवस्था बेहद कमज़ोर हो गई थी, क्योंकि द्वितीय विश्व युद्ध में काफ़ी क्षति हुई थी, काफ़ी नुकसान हुआ था अर्थव्यवस्था को। अच्छी बात यह है कि अंग्रेज़ों के समय में सती प्रथा पर रोक लगी थी। अंग्रेज़ों की वजह से यह सती प्रथा खत्म हुई थी। मुगल राजा जैसे अकबर और औरंगजेब ने भी इस प्रथा को रोकने की कोशिश करी थी और मगर वो असमर्थ रहे। अठारह सौ उनतीस में सती प्रथा पर प्रतिबंध लगाने के बाद बाद भी भारत के कुछ राज्यों से ये कुप्रथा हट गई। ये चीज़ मुमकिन नहीं हो पाती अगर अंग्रेज़ नहीं होते तो। भारत ने अपना बेशकीमती कोहिनूर हीरा खो दिया अंग्रेज़ों के आने के बाद। लाहौर की अंतिम शांति पर दूसरे एंग्लो सिख युद्ध के बाद हस्ताक्षर किए गए थे, जिसके परिणाम स्वरूप कोहिनूर हीरा कोहिनूर हीरा रानी विक्टोरिया के हाथों में चला गया था। ब्रिटिश शासन के दौरान भारत का ये सबसे बड़े नुकसान में से एक था, क्योंकि कोहिनूर हीरा इतना कीमती था, दुनिया में ऐसा कोहिनूर हीरा कहीं नहीं मिलेगा, बहुत ही कीमती हीरा था।
अगर अंग्रेज़ ना आते दोस्तों तो आज हम लोग एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करके ट्रेन से चले जाते हैं, चंद मिनटों में फ़्लाइट से चले जाते हैं, तो ये सब कुछ भी नहीं होता। आज भी हम लोग बैलगाड़ी से सफ़र कर रहे होते, पैदल सफ़र कर रहे होते। दोस्तों, अंग्रेज़ थे जिनकी वजह से भारत में रेलवे की शुरुआत हुई। इसके परिणाम स्वरूप परिवहन में सुधार हुआ जो हम सभी लोग आज उपयोग कर रहे हैं। अगर अंग्रेज़ों ने भारत में आकर रेलवे की शुरुआत नहीं की होती तो रेलवे का विकास धीमा हो जाता। अंग्रेज़ों ने शुरू की थी संसदीय व्यवस्था। भारत पर मुगलों और अन्य राजाओं द्वारा शासन किया गया और ब्रिटिश शासन से पहले भारत में लोकतंत्र का कोई संकेत नहीं था, क्योंकि भारत में राज्य सत्ता स्थापित होती थी। राजा लोग यहाँ पे कब्जा करते थे जितने एरिया में, उस एरिया पे वो लोग अपना राज करते थे और तानाशाही चलती थी, लेकिन लोकतंत्र का कोई भी संकेत उस समय नहीं था। अंग्रेजों ने भारत में संसदीय चुनाव शुरू किए जिसके द्वारा मूल आबादी लोकसभा के लिए मतदान करने लगी थी। भारत में संसदीय व्यवस्था अंग्रेजों की देन है। दोस्तों, ये सब तो हो गई नॉर्मल बातें, लेकिन सबसे बड़ी बात जो हमारे समाज के लिए है, अगर अंग्रेज़ नहीं आए होते तो बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को पढ़ने का अधिकार नहीं मिला होता, उनको स्कूल में दाखिला नहीं मिला होता, उनको स्कॉलरशिप नहीं मिली होती, वो विदेश नहीं जा पाते पढ़ने। और जब ये सब नहीं हुआ होता तो जो स्थिति हमारी पहले थी वही स्थिति, उससे भी बदतर स्थिति आज की भी कंडी आज की भी डेट में बहुजन समाज की स्थिति होती। भले ही देश की व्यवस्था, अर्थव्यवस्था मजबूत हो जाती और यहाँ की टेक्नोलॉजी अच्छी हो जाती और काफ़ी काफ़ी मतलब इंडिया में काफ़ी सुधार हो जाता, लेकिन सती प्रथा पर रोक नहीं लगती और भी बहुत सारे जैसे ब्राह्मणवाद से नहीं मुक्त हो पाते और पहले से भी और अधिक गुलामी की जंजीरों में जकड़े हुए होते। तो सबसे बड़ा तो ये परिवर्तन हुआ है, ये लाभ हुआ है अंग्रेज़ों के आने से इस देश में। तो धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को पूरा देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्तों।